नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Neelam Sharma. इस video में हम डिस्कस करेंगे कि telong duo tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, telong duo tablet को कैसे लेना चाहिए और telong duo tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि telong duo tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। टेलोंग डुओ एक ब्रांड नेम है। telong duo tablet के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है। telong duo tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन एम्लोडिपिन पाँच एम जी और टेलमिसार्टन चालीस एम जी होता है। जब किसी व्यक्ति का ब्लड प्रेशर किसी एक दवा से नियंत्रण में न हो रहा हो, तब डॉक्टर दो दवाओं के कॉम्बिनेशन वाली telong duo tablet को लेने की सलाह दे सकता है। telong duo tablet का उपयोग हाइपरटेंशन होने पर किया जाता है, यानी जिन व्यक्तियों का ब्लड प्रेशर अधिक रहता है उन व्यक्तियों में ब्लड प्रेशर को कम करने के लिए telong duo tablet का उपयोग किया जाता है। telong duo tablet blood pressure को कम करती है और दिल का दौरा पड़ने का और लकवा लगने के जोखिम को कम करती है, क्योंकि लंबे समय तक ब्लड प्रेशर अधिक रहने की वजह से किडनी फेलियर, हार्ट फेलियर, दिल का दौरा पड़ने का और लकवा लगने का जोखिम अधिक हो जाता है। इसके अलावा लंबे समय तक ब्लड प्रेशर अधिक रहने की वजह से आंखों की ब्लड वेसल भी डैमेज हो सकती है और आंखों की देखने की दृष्टि कम हो सकती है। एक नॉर्मल व्यक्ति का ब्लड प्रेशर एक सौ बीस अस्सी होता है। अगर किसी व्यक्ति का ब्लड प्रेशर ऊपर वाला एक सौ चालीस से ज्यादा और नीचे वाला नब्बे से ज्यादा है तो हम कह सकते हैं कि उस व्यक्ति का ब्लड प्रेशर ज्यादा है। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में telong duo tablet की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में telong duo tablet की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे सिरदर्द होना, शरीर में थकान होना, उल्टी आने का मन होना, हाथों व पैरों में सूजन होना, पेट में दर्द होना, चक्कर आना, घबराहट होना, दस्त होना, नींद अधिक आना, कमर में दर्द होना और ब्लड प्रेशर ज़्यादा कम होना आदि side effects telong duo tablet की वजह से हो सकते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि telong duo tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। telong duo tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आमतौर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर telong duo tablet को दिन में एक ही बार लेने की सलाह देते हैं। telong duo tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको telong duo tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको video पसंद आ रहा है तो कृपया video को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।
अब हम डिस्कस करेंगे कि telong duo tablet को लेते समय क्या क्या सावधानियां रखनी चाहिए। ब्लड प्रेशर को अच्छी तरह से नियंत्रण में करने के लिए आपको telong duo tablet के साथ साथ नमक का सेवन कम करना चाहिए, स्मोकिंग नहीं करनी चाहिए और अगर आपके शरीर का वजन ज्यादा है तो शरीर के वजन को कम करना चाहिए। इसके अलावा ब्लड प्रेशर को अच्छी तरह से नियंत्रण में लाने के लिए आपको रेगुलर एक्सरसाइज करनी चाहिए। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए telong duo tablet का सेवन करना सुरक्षित व रिकमेंडेड नहीं है। telong duo tablet मां के गर्भ में पल रहे बच्चे को नुकसान पहुंचा सकती है और स्तनपान करा रही महिलाओं में telong duo tablet मां के दूध के जरिए बच्चे तक पहुंच सकती है और दूध पीने वाले बच्चे में साइड इफेक्ट्स पैदा कर सकती है। इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को telong duo tablet को डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका telong duo tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।